Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की करंट एनर्जी क्या है, आपके पर्सन की जहन में क्या चल रहा है, उनकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है इस वक्त। सो, ये आपके पर्सन की करंट एनर्जी होगी। सारे स्टार साइंस के लिए ओपन है ये वीडियो और ये एक शॉर्ट वीडियो होती है, आप लोगों को पता है। सो, जैसे मैसेजेस आपसे रेजोनेट करें आपने वैसे लेना है। जो चीज़ आपसे रेजोनेट ना करे उसे ज़बरदस्ती अपनी सिचुएशन में फ़िट नहीं करना है। So first card we have the Hierophant. आपके पर्सन गाइडेंस ले रहे हैं, आपके पर्सन मे बी एक बहुत स्पेसिफिक मैसेज आ रहा है, मे बी कोई किसी साइकाइट्रिस्ट से कंसल्ट कर रहा है, बट ओवरऑल एक एनर्जी आ रही है कि आपके पर्सन को गाइडेंस चाहिए, गाइडेंस सीक कर रहे हैं, हेल्प ले रहे हैं किसी की, उनको हेल्प चाहिए। Then we have king of sorry knight of cups. आपके पर्सन कुछ नया शुरू करना चाह रहे हैं, लव भी है उनके जहन में। Then we have six of pentacles, आपके पर्सन को सपोर्ट चाहिए है। Then we have five of pentacles, but उन्हें वो सपोर्ट मिलना मुश्किल हो रही है, उन्हें अकेलापन महसूस हो रहा है, उन्हें उनके काम में शायद सपोर्ट नहीं मिल रही है, कुछ है जो वो शुरू करना चाहते हैं, कोई बिजनेस, कोई जॉब चेंज करना चाह रहे हैं, बट उन्हें वो सपोर्ट नहीं मिल रही जो उन्हें चाहिए। आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा प्यार की और अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत है इस वक्त, बहुत ज़्यादा सपोर्ट चाहिए आपके पर्सन को, और उन्हें लगता है कि कोई नहीं है जो उन्हें वो प्यार और support they. So we have four of wands, ये ट्विन फ्लेम सोलमेट एनर्जी है। आपके पर्सन सेटल डाउन होने का भी सोच रहे हैं, वो अपनी ज़िंदगी में अब सेटल डाउन होना चाहते हैं, शादी करना चाहते हैं, फैमिली बनाना चाहते हैं, सोच रहे हैं हैवीली। एंड I feel कि वो आ, आपको परस्यू करना चाहते हैं, आपको परस्यू करने का सोच रहे हैं आपके person. Okay, so we have ace of pentacles, yes, fresh new start, fresh new beginning चाहते हैं आपके साथ। We have judgement and then we have three of swords. मुझे ये भी फील हो रहा है कि शायद आपके पर्सन ने आप पर चीट किया था, आपके पर्सन ने शायद शादी कर ली है किसी और से, but now they are realising कि उन्हें ये नहीं चाहिए था। मुझे स्ट्रांगली कुछ लोगों के लिए फील हो रहा है कि आप पर चीट किया गया है। सो, आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा रियलाइज़ हो रहा है कि उन्हें ऐसे नहीं करना चाहिए था और उन्हें आपसे बहुत ज़्यादा प्यार है। वो आपके साथ फ्रेश न्यू स्टार्ट चाहते हैं, वो थर्ड पार्टी से निकलना चाह रहे हैं, अगर यहाँ पर थर्ड पार्टी है। अगर थर्ड पार्टी नहीं भी है तो मुझे लगता है कि आपके पर्सन ने आपको हर्ट बहुत ज़्यादा किया है और अब वो ख़ुद भी बहुत हर्ट हैं और लोनली फील कर रहे हैं, because वो थर्ड पार्टी उन्हें सपोर्ट नहीं दे रही है अब, क्योंकि आपने अपने पर्सन से अनकंडीशनल प्यार किया था और थर्ड पार्टी को लगा था कि आपके पर्सन शायद बहुत वेल्दी हैं, थर्ड पार्टी उनकी लुक्स की तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड थी या थर्ड पार्टी को लगा था कि उनके पास पैसा बहुत ज़्यादा है, बट जब थर्ड पार्टी को पता चला कि आपके पर्सन के पास कुछ भी इतना ज़्यादा ख़ास नहीं है, पैसा नहीं है, कुछ भी आ, बहुत सॉलिड नहीं है, बिकॉज़ आई फील कि थर्ड पार्टी जो भी है आपके पर्सन की लाइफ में थी, आ, बहुत ज़्यादा ग्रीडी थी, लालची थी, आ, और आपके पर्सन को वो सपोर्ट नहीं कर रही है अब, और आपके पर्सन अब बहुत सैड और लोनली हैं और उन्हें महसूस हो रहा है, उन्हें रियलाइज़ हो रहा है कि उन्होंने आपके साथ गलत किया, इसलिए उनके साथ अब ऐसा हो रहा है। आपके पर्सन को लगता है जैसे आपने उन्हें बददुआ दी है और उन्हें लग चुकी है, हालांकि आपने नहीं दिया, आपने सब्र किया होगा डेफिनेटली, बहुत आपने तकलीफ़ बर्दाश्त की, खामोश रहे आप अपनी तकलीफ़ पर। और आपके पर्सन को अब कारमा आपके पर्सन की तरफ है और आपके पर्सन फेस कर रहे हैं अपना कारमा, बट वो सोच रहे हैं आपकी तरफ आने के बारे में, बट उन्हें नहीं पता चल रहा कि वो कैसे आए। उन्हें हेल्प चाहिए। आपके पर्सन बहुत ज़्यादा इस वक्त हेल्प चाहिए उन्हें, दे नीड हेल्प मेजरली। मुझे इस रीडिंग में ये फील हो रहा है कि उन्हें हेल्प चाहिए। Bottom of the deck we have king of wands. आज भी आपके लिए एक स्पार्क, एक पैशन उनके दिल में है और बहुत ज़्यादा आपकी तरफ अट्रैक्शन आज भी है। सो, एक नया स्पार्क जागा है उनके दिल में, फिर से आपकी तरफ आना चाहते हैं, एक नई ख्वाहिश पैदा हुई है आपकी तरफ आने की। आपको दुख दिया उन्होंने, वो बिल्कुल ये बात रियलाइज़ कर रहे हैं। आपने उनको कितने सपोर्ट किया, कितना प्यार दिया, अनकंडीशनली अंडरस्टैंड किया, जेन्युइन था, ट्रू था आपका लव। आपने उनके पैसों को नहीं देखा, उनकी लुक्स को नहीं देखा, उनकी सोल से आपने प्यार किया, कुछ उनसे मांगा नहीं। सो, आपके पर्सन ने ये बात रियलाइज़ कर ली है फाइनली और वो थर्ड पार्टी से निकलना चाहते हैं और आपकी तरफ आना चाहते हैं, but they don't know how. So ये है उनकी करंट एनर्जी और ये थी आपकी quick energy update. Thank you so much for watching. आपको कुछ भी पसंद आया मुझे आपने ज़रूर बताना है। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.